संयोजन यानी कि मस्तिष्क सदमा एक प्रकार की माइल्ड ट्रॉमेटिक इंजरी यानी कि हल्की दर्दनाक चोट है, जो तब होती है जब आपके मस्तिष्क के किसी हिस्से को गंभीर रूप से फटका लगता है। मस्तिष्क आपके शरीर का सबसे नाजुक अंग है, जिसके बनावट और घनापन जिलेटिन के समान होता है। आपकी खोपड़ी आपके मस्तिष्क के चारों ओर एक कठिन सुरक्षात्मक आवरण प्रदान करती है। एक पानी जैसा पदार्थ जिसे सेरिब्रोस्पाइनल फ्लूइड यानी कि मस्तिष्क मेरुद्रव कहा जाता है, वो आपके मस्तिष्क को चारों ओर से घेरता है। यह सेरिब्रोस्पाइनल फ्लूइड आपके मस्तिष्क के लिए एक तकिया जैसा काम करता है, जो हर दिन होती आपके सिर की गतिविधियों के दौरान आपके मस्तिष्क पर आपकी खोपड़ी की दीवारों के साथ टकराने से होने वाली असरों से बचाता है। ये तकिए जैसी असर आपके मस्तिष्क के अंदर न्यूरॉन्स नाम के अरबों तंत्रिका कोशिकाओं की सुरक्षा करता है। प्रत्येक न्यूरॉन दूसरे न्यूरॉन्स के साथ विद्युतीय संकेतों के माध्यम से संचार करता है, जो एक लंबे धागे जैसे विस्तार से यात्रा करता है, जिसे एक्सोन कहा जाता है। आपके सिर को एक गंभीर झटका लगने से आपका मस्तिष्क खोपड़ी के अंदर की तरफ से टकराता है। इस टकराव के दौरान आपका मस्तिष्क आपकी खोपड़ी के भीतर की ओर भींचता है, जो आपके दिमाग से सदमे की तरंगें भेजता है। ये सदमे की लहरें कुछ न्यूरॉन्स को एक्सोन को फाड़ती है या खींचती है। इस ट्रॉमा यानी कि आघात या चोट, जिसको डिफ्यूज एक्सोनरी इंजरी अथवा एक्सोनल शियरिंग कहा जाता है। ये सदमे की लहरें कुछ न्यूरॉन्स के एक्सोन को फाड़ती है या खींचती है। ये क्षतिग्रस्त न्यूरॉन्स अन्य न्यूरॉन्स के बीच के संचार को रोकते हैं, जिससे मस्तिष्क के सामान्य कार्य कम हो जाते हैं। आपके मस्तिष्क में कहाँ चोट लगी है उसके आधार कंकशन के शारीरिक लक्षणों में शामिल है सिर में दर्द, मतली, चक्कर आना, मांसपेशियों के बीच खराब समन्वय, प्रकाश की अत्यधिक सनसनी, धुंधली दृष्टि, कानों में घंटी बजना, अस्पष्ट बोलना और चेतना की हानि। आपको मानसिक या भावनात्मक लक्षण भी हो सकते हैं, जिनमें शामिल है भटकाव, भ्रम, स्मृति का नुकसान, ध्यान केंद्रित करने और एकाग्रता लाने में असमर्थता, चिड़चिड़ापन और अवसाद। हल्के फंक्शन के लिए आपके डॉक्टर आपको आराम करने के लिए कहेंगे और आपके लक्षणों को मॉनिटर करेंगे, ये सुनिश्चित करने के लिए आपके लक्षण खराब न हो। आपको हल्की दर्द के लिए दवाइयाँ लेने की सलाह दी जाएगी, जैसे कि एसिटामिनोफेन या आइबुप्रोफेन। आपके डॉक्टर ने सलाह दी हो वही दवाइयाँ लेनी चाहिए, अन्य कोई नहीं, जैसे कि शराब जैसी चीज़ें आपकी मस्तिष्क में सुधार की प्रक्रिया को धीमा कर देती है।
आप किसी डॉक्टर के पास गए हो या नहीं गए हो, यदि आपको लगता है कि आपकी चेतना कम हो गई है, सिर में दर्द हो जो दूर नहीं होता है, उल्टी हो या आपकी बोली अस्पष्ट हो गई है, तो आपको तुरंत इमरजेंसी मेडिकल ट्रीटमेंट यानी कि आपातकालीन चिकित्सा उपचार प्राप्त करने पर ध्यान देना चाहिए। ये लक्षण कंकशन के गंभीर दुष्प्रभावों के गंभीर संकेत हैं।